तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमने pathani kurte के लिए collar cutting किया है। तो इस वीडियो में हमने आपको इसी collar की कटिंग करना बताया है। तो आप इस वीडियो को देखकर किसी भी साइज़ के लिए pathani kurte के लिए collar cutting कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने आपको पठानी सूट के लिए collar cutting करने का बहुत ही आसान तरीका बताया है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, कट करके बिल्कुल भी ना देखें। तो दोस्तों, मैं हूं अकील खान और आप देख रहे हैं AkeeL fashion designer. तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये हमने एक पेपर ले लिया है। इस पेपर पर हम आपको pathani kurte के लिए collar cutting करने का तरीका बताएंगे।
तो हमने पिछले वाले वीडियो में आपको pathani kurte की कटिंग करने का तरीका बताया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो वहां से जाकर आप कुर्ते की कटिंग सीख सकते हैं। और pathani kurte की सिलाई के वीडियो भी हमारे चैनल पर अवेलेबल हैं।
तो आपको पेस्टिंग पर collar cutting करना है, मैं आपको पेपर पर collar cutting करके दिखा रहा हूँ। तो देखिए, हमने इस तरीके से पेस्टिंग को फोल्ड कर लेना है, इस तरीके से डबल कर लेना है इसको। तो आपको ध्यान देना, जो पेस्टिंग पर जो चिपकने वाली साइड होती है उसको हमको अंदर रखना है, जो शाइनिंग वाली साइड होती है वो अंदर रखनी है और उल्टी साइड बाहर रखनी है। तो ये देखिए, ये खुली वाली साइड है और ये बंद वाली साइड है, फोल्डेड साइड है। अब क्या करेंगे, ध्यान से देखें। तो उससे पहले आपको क्या करना है, ये वाली साइड है बिल्कुल आपको सीधा कर लेना है, बिल्कुल सीधा, आड़ा तिरछा बिल्कुल भी ना हो, ठीक है। जैसा कि देख सकते हैं बिल्कुल सीधा है। अब देखिए, हमें एक निशान लगाना है यहाँ से हाफ इंच यानी आधा इंच का निशान लगाना है यहाँ से। अब देखिए, हम इंची टेप को नीचे ले आएंगे। अब हम एक निशान लगाएंगे दो इंच का यानी टू इंच, ठीक है। तो ये देखिए, हमने यहाँ पर दो इंच का निशान लगा दिया है, यहाँ से यहाँ तक आधा इंच और यहाँ से यहाँ तक दो इंच। उसके बाद हम एक निशान लगाएंगे इसके नीचे आधा इंच यानी हाफ इंच का। ये देखिए, पहले हम इसको सीधा कर लेते हैं, उसके बाद आगे के निशान बताएंगे आपको हम। तो इस तरीके से ये निशान लगा दिए हैं। उसके बाद ये जो दो निशान दिख रहे हैं, इसमें से ऊपर वाले से इंची टेप को रखेंगे और अब हम एक निशान लगाएंगे सवा इंच का, ठीक है, वन इंच एंड टू पॉइंट, सवा इंच का निशान लगाएंगे। उसके बाद उस निशान के नीचे हमको आधा इंच का निशान और लगा लेना है। इसको भी हम स्ट्रेट कर लेते हैं। ये देखें दोस्तों, हमने सारे मार्क स्ट्रेट कर लिए हैं। एक तो देखिए, आपका जितना भी collar है उसका आप हाफ मार्क लगाएंगे यहाँ पर। जैसे कि मान लीजिए अगर आपका collar सोलह इंच है तो आप यहाँ से यहाँ तक आठ इंच का निशान लगाएंगे इस वाले मार्क पर। और अगर आपका collar चौदह इंच है तो आप यहाँ से यहाँ तक सात इंच का निशान लगाएंगे। तो जितना भी आपका collar है उसका आप हाफ मार्क लगाएं। तो जैसे कि मैं पंद्रह इंच collar cutting कर रहा हूँ तो मुझे पंद्रह का हाफ साढ़े सात इंच का निशान लगाना है। यहाँ से साढ़े सात इंच रखना है और यहाँ से इस तरीके से मार्क लगा देना है। ये देखिए, तो जितना हमने यहाँ लगाया है, यहाँ जस्ट ऊपर आएंगे, आधा इंच ज़्यादा करके लगाएंगे तो यहाँ पर हमने आठ इंच का निशान लगा देना है। तो जैसे कि यहाँ पर हमने साढ़े सात का लगाया था, यहाँ पर आठ का लगाया है। इसको इस तरीके से हम मिला देंगे क्रॉस।
ये देखें तो देखिए हमने ये जो निशान लगाया है यहाँ से यहाँ तक इसका हम हाफ कर लेंगे। तो हमने यहाँ से यहाँ तक साढ़े सात इंच का निशान लगाया है तो साढ़े सात का हाफ हो गया पौने चार। यहाँ पर हमने ऊपर वाले निशान पर इसका हाफ कर देना है, पौने चार का निशान लगा देना है इस तरीके से। ये देखिए आप क्या करेंगे, स्केल को लेंगे इस तरीके से, इस निशान से रखेंगे और इसके जस्ट ऊपर इस तरीके से एक निशान यहाँ लगा देंगे, यहाँ इस तरीके से। ये देखिए तो अब हम इस तरीके से घुमाएंगे तो इसका हम शेप बनाएंगे, यहाँ से मिलाएंगे इस तरीके से। तो ये देखिए जो नीचे वाला निशान है यहाँ से हम शेप बनाएंगे इसका। ये देखें इस तरीके से हमने शेप बना दिया है इसका। अब क्या करेंगे, ध्यान से देखें दोस्तों। देखिए ये वाला जो निशान लगा है इसके आगे हमको एक इंच का निशान और लगाना है। ये देखिए हमने वन इंच बढ़ा दिया है आगे के लिए। अब हम थोड़ा सा तिरछा करेंगे इसको इस तरीके से। ये देखें इस तरीके से तिरछा कर दिया है हमने। ये जो दो मार्क लगे थोड़ा सा नीचे को रखेंगे, नीचे वाले मार्क से इस तरीके से हम तिरछा करेंगे इसको। ये देखें उसके बाद इस तरीके से इसको गोलाई दे देनी है, राउंड बना देना है इसका। अब देखिए दोस्तों ध्यान से देखिए इसको। अब हम टोटल यहाँ से नापेंगे। ये देखिए यहाँ से हमने इसकी गोलाई दी है, यहाँ से रखेंगे और यहाँ से देखेंगे कितना आ रहा है। अब यहाँ से जितना भी आ रहा है उसका हाफ मार्क लगाएंगे तो यहाँ से यहाँ तक आ रहा है पौने नौ इंच। तो पौने नौ इंच का हाफ हो गया साढ़े चार इंच में एक सूत कम। तो ये देखिए इस तरीके से हमने ये निशान लगा देना है। अब देखिए अब हम इस तरीके से ये शेप बनाएंगे और यहाँ मिलाएंगे। आप ध्यान से देखें किस तरीके से शेप बनाना है इसका हमें। ये देखें दोस्तों अब हमें इसकी कटिंग कर लेनी है दोस्तों।
तो अगर आप भी शुरू से सिलाई सीखना चाहते हैं तो हमने इस चैनल पर और भी बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हैं। बच्चों से लेकर बड़ों तक हमने हर एक टॉपिक पर कटिंग और सिलाई के वीडियो बनाए हैं। तो अगर आपने AkeeL fashion designer channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को भी लाइक कर दें।
अब हम आपको पूरा collar दिखाएंगे इस तरीके से। तो दोस्तों कैसा लगा हमारा वीडियो प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching video.